इस वीडियो में हम एक और लेटेस्ट जॉब वैकेंसी के बारे में आप सभी को बताने वाले हैं, जो कि शॉपिंग मॉल में ये वैकेंसीज जारी की गई हैं और काफ़ी अच्छी यहाँ पर वैकेंसीज होने वाली हैं, जिसमें कि आप देख पा रहे हैं 8500 प्लस जॉब वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो काफ़ी ज़्यादा आप लोगों की पिछली वाली वीडियो में कमेंट आ रहे थे कि सर ऐसी कोई लेटेस्ट जॉब वैकेंसी हो तो बताइए जिसमें कि हम अपनी ही नियरेस्ट लोकेशन पे काम कर सकें मॉल में। तो आप सभी के लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसीज होने वाली है और आपके लिए हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि यहाँ पर जो है सभी अलग अलग स्टेट्स में वैकेंसीज जारी की गई हैं। जैसे कि अगर आप यूपी से रह रहे हैं या आप दिल्ली में हैं, पंजाब, हरियाणा, किसी भी स्टेट से आप बिलोंग कर रहे हैं, आप सभी कैंडिडेट अपनी ही नियरेस्ट लोकेशन पे यहाँ पे काम कर पाएंगे। बहुत अच्छी वैकेंसी है, आप देख ही पा रहे हैं 8500 प्लस जॉब वैकेंसी जारी की गई है। प्रॉपर आप वीडियो में बने रहिएगा। अगर आप मॉल में जॉब करना ही चाहते हो तो फुल वीडियो देखिएगा। फुल वीडियो देखने के बाद आप बहुत ही आसानी तरीके से यहाँ पे आवेदन कर पाओगे, साथ ही कॉल भी कर पाओगे। तो चलिए गाइस, बिना देरी किए वीडियो को हम शुरू करते हैं। आप अगर चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और आप शेयर भी कर दें। जैसे कि गाइस आप यहाँ स्क्रीन पर देख ही पा रहे हैं, मॉल रिक्रूटमेंट 2024 की डिटेल्स इन्फॉर्मेशन के बारे में हम बात करेंगे। बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं कि आधी अधूरी जानकारी देखते हैं, वीडियो को स्किप कर देते हैं, बाद में फिर कमेंट करते हैं। तो आप प्रॉपर वीडियो को देखिएगा। यहाँ पर जो आवेदन करने का माध्यम रखा गया है वो ऑनलाइन मोड है, मतलब कि आप सभी ही कैंडिडेट यहाँ पर ऑनलाइन के ही माध्यम से आवेदन कर पाएंगे, जिसमें आपको फीस या कोई पैसे वगैरह नहीं पे करने रहेंगे। अब आप यहाँ पर डिपार्टमेंट देख पाएंगे, जैसे कि जो कैंडिडेट दोस्तों यहाँ पर किसी भी कैटेगरी में जॉब सर्च कर रहे हो, आप सभी के लिए यहाँ पर हर एक अलग अलग कैटेगरी के डिपार्टमेंट देखने को मिल जाएंगे। ऐसा कोई भी यहाँ पर डिपार्टमेंट नहीं है जिसमें कि वैकेंसी ना जारी की गई। जैसा कि आप यहाँ देख पाएंगे, कैशियर का काम हो गया, एसोसिएट का काम हो गया, सेल्स में स्टोर मैनेजर का काम हो गया, वायर का काम हो गया, विजुअल मर्चेंडाइजर का काम हो गया, एडवर्टाइजिंग मार्केटिंग मैनेजर का काम हो गया, क्लीनिंग मेंटेनेंस स्टाफ का हो गया, जैसे कि जो वहाँ पर सफाई वगैरह करते हैं, मेंटेन करना, मतलब जो भी वहाँ पर मॉल में मेंटेन काम करना रहता है क्लीनिंग से रिलेटेड, वो वर्क हो गया। यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड के भी तौर पर वैकेंसी है, जो कैंडिडेट सिक्योरिटी गार्ड का काम करना चाहते हैं, चाहे वो महिला हो पुरुष, यहाँ पर मॉल में जो है दोनों ही कैंडिडेट ये वर्क कर जो है कर लेते हैं। साथ ही यहाँ पर इन्वेंट्री मैनेजर का काम हो गया, स्टॉकर का काम हो गया, वेयर हाउस रिटेल वर्कर का काम हो गया, और साथ ही सोशल मीडिया मैनेजर का वर्क हो गया, कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर हो गया। ज़्यादातर जो है सभी कैंडिडेट्स जो है कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव के ही तौर पर वर्क करते हैं। साथ ही ह्यूमन रिसोर्सेज का काम हो गया, team leader and floor managers का हो गया और लॉजिस्टिक का हो गया। यहाँ पर भर भर के जॉब वैकेंसीज हैं गाइज। आप जिस भी कैटेगरी में अप्लाई करना चाहते हैं आप उस कैटेगरी में अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पर जो है लोकेशंस आपकी पैन इंडिया रखी गई हैं, मतलब कि भारत के सभी अलग अलग राज्य में अलग अलग एरियाज में वैकेंसीज जारी की गई हैं, जिसमें कि आप अपने ही नियरेस्ट लोकेशन पे काम कर सकेंगे। और यहाँ पर ये मैंने मेंशन किया है कि फ्रॉड लोगों के कॉल्स और ईमेल से आपको बचकर रहना है, किसी को भी एक भी पैसा वगैरह नहीं पे करना है। बहुत सारे कैंडिडेट की कमेंट आती हैं, मैं उनको रिव्यू करके देखता भी हूँ कि कई कई बार ऐसा होता है कि आपको जॉब ऑफर करते हैं स्कैमर्स लोग, उसके बदले कहीं एड्रेस के नाम हो गया, कहीं फॉर्म के नाम हो गया, कहीं ये बोलते हैं कि हम आपका ज्वाइनिंग लेटर घर होम पे भेज देंगे पोस्ट ऑफिस के माध्यम से, आप इतना पैसा पे कर दीजिएगा। तो आप इन चीज़ों से हमेशा दूर रहें, किसी को भी एक भी पैसा वगैरह ना पे करें। आप कमेंट के माध्यम से रिप्लाई पाना चाहते हैं, मैं आपको वीडियो में भी बता दे रहा हूँ, वैसे भी बता देता हूँ। तो आप कभी भी किसी भी प्रकार से पैसे ना पे करें, आप दोबारा से अन्य जॉब वैकेंसी में अप्लाई करें, क्योंकि बहुत सारी vacancies daily by daily update होती रहती हैं। तो आप इन लोगों से बच के रहें।
बात करते हैं यहाँ पर कौन-कौन अप्लाई कर पाएगा। तो अप्लाई करने के लिए ऑल ओवर इंडिया सभी राज्य के स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल हैं। महिलाएं एंड पुरुष दोनों ही यहाँ पर अप्लाई कर पा रहे हैं। और यहाँ पर एक्सपीरियंस फ्रेशर्स के भी काफ़ी आपके कमेंट आएंगे, तो मैं आपको बता देता हूँ जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं वो भी अप्लाई कर पा रहे हैं, साथ ही जो फ्रेशर्स वाले कैंडिडेट हैं वो भी यहाँ पे अप्लाई कर पा रहे हैं। दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल हैं। कि जो यहाँ पर एज रखी गई है वो मिनिमम अगर आप 18 वर्ष के हैं तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं। साथ ही अगर आप मैक्सिमम जो यहाँ पर एज क्राइटेरिया है अप्लाई करने की वो 42 ईयर्स रखी गई। जी हाँ गाइस, अगर आप 42 ईयर्स तक के हैं तो ही यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे।
जाता है।
साथ ही अगर आप आपकी जो क्वालिफिकेशन रहेगी वो आप बारीकी से समझिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है गाइस बिल्कुल कम पढ़े लिखे से लेकर हाईएस्ट तक के लिए वैकेंसी है। मतलब कि आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशन ना हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। सिर्फ एक आधार कार्ड है, बिल्कुल आप एलिजिबल हैं। यहाँ पर आप सिक्योरिटी गार्ड के तौर पर हो गया और भी कई सारे अलग अलग जो हैं डिफरेंट कैटेगरी की पोस्ट हैं उनमें आप वर्क कर पाएंगे। और अगर आप पढ़े लिखे हैं, जैसे कि 10वीं 12वीं पास आउट हैं, ग्रेजुएट धारक हैं, पोस्ट ग्रेजुएट धारक हैं, तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। आप भारत में से किसी भी यूनिवर्सिटी किसी भी स्ट्रीम से क्यों ना पास आउट हो, आप बिल्कुल एलिजिबल हैं। आपके जो सैलरी यहाँ पर मिलेगी वो अकॉर्डिंग टू पोस्ट के ऊपर डिपेंड करेगा, एक्सपीरियंस के ऊपर भी डिपेंड करेगा। मैं आपको सैलरी रेंज बता दे रहा हूँ। यहाँ पर 10,000 से लेकर 12,000, 45,000 पर मंथ तक जो है आपको सैलरी मिलेगी इस Mall में। जो कि मैं जो भी सैलरी बता रहा हूँ वो एक एक्सपर्टीज है, आपके एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशंस के ऊपर भी गाइस डिपेंड करेगा। और आपको जो बेनिफिट मिलेंगे वो इस प्रकार से हैं, हेल्थ इंश्योरेंस हो गया, PF, SIC, bonus इत्यादि इंसेंटिव और भी कई सारे कंपनीज हॉलीडे जो भी दोस्तों होते हैं Mall के, वो भी आपको यहाँ पर शामिल रहेंगे। की जो इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो फॉर्म ऑलरेडी स्टार्ट है, एंड इसके जल्द हो जाएंगे, तो एंड होने से पहले ही आपको यहाँ पर आवेदन कर देना है, ध्यान रखें आप लोग। और लास्ट डेट के बाद में अगर आप अप्लाई करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं आपको रहेगा, तो इसलिए आप जल्द से जल्द यहाँ पर आवेदन कर लें अगर आप Mall में काम करने के लिए इंटरेस्टेड हैं। साथ ही एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, किसी भी कैटेगरी में आते हो। क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट की नीड पड़ेगी वहाँ पे, जैसे कि Aadhaar card, PAN card, qualification certificate, experience, CV, passport size photo, इन सभी ही डॉक्यूमेंट की आपको नीड पड़ेगी। कैसे अब आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे, तो आवेदन करने के लिए सबसे पहले तो आपको चले जाना है, वीडियो जो आप देख रहे हो इसके ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आपको चेकआउट कर लेना है। सिंपल आपको Apply Link मिल जाएगी और आप बहुत ही आसानी तरीके से वहाँ पे जो है अप्लाई कर पाएंगे। और ये सभी स्टेप्स आपको फॉलो करने रहेंगे, कोई भी स्टेप जो है आपको स्किप नहीं करना है। बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं, गलत तरीके से आवेदन कर देते हैं। जैसे कि जैसे आप Apply Link पर टैप करोगे तो आप सभी के सामने इस तरीके से ये ऑफिशियल लिंक की वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पे सबसे नीचे की तरफ आपको आ जाना है। आने के बाद आपको दिखेगा अप्लाई here का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जिस तरीके से मैं आपको बताऊँ, सिंपल आपको वही सभी जानकारी जो है मेंशन करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना जो है गाइस, जैसे कि मैं यहाँ पे नेम की बात करें तो यहाँ पे आपको अपना नेम फिल कर देना है, जो भी आपका नाम है। आप यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी मेंशन कर दें, जो भी आपकी ईमेल आईडी जिस पे भी आप अपडेट रहते हो। आप जिस पोजीशंस के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं, जो भी आपको पोजीशंस पता हो, जो मैंने बताई हैं, वो भी यहाँ पे आप मेंशन कीजिएगा। आप जिस भी पोजीशन पे काम करना चाहते हैं, जैसे कि आप सिक्योरिटी गार्ड का काम करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर वो मेंशन करना है। उसके बाद आपको दिखेगा अपलोड सीवी रिज्यूम, मतलब कि आपको कवर लेटर या रिज्यूम भी आपको अपलोड ही करना है। और उसमें सभी बारीकी से मेंशन होना चाहिए कि आपके पास क्या क्वालिफिकेशंस है, वहाँ पर आपने पढ़ाई की है, क्या क्या मतलब आपके पास एक्सपीरियंस है, सभी जानकारी अच्छे से मेंशन होनी चाहिए, तभी आपको यहाँ पर जो है रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। आप रिज्यूम नहीं अपलोड करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं रहेगा, तो आपको रिज्यूम अवश्य अपलोड कर देना है। और आपको दिखेगा ये कवर लेटर सीवी का ऑप्शन, मतलब रिज्यूम में जो आपने मेंशन कराया है वही जानकारी कवर लेटर में आपको मेंशन करनी है कि आपके पास जैसे कि आपने जो भी पढ़ाई लिखाई की है वो मेंशन कर दें। साथ ही आप जिस पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई करना चाह रहे हैं वो मेंशन कर दें। आप पिछली जो भी कंपनी में वर्क कर चुके हैं, जो भी आपकी सैलरी थी वो मेंशन कर दें और आप क्या इस मॉल में एक्सपेक्ट करना चाह रहे हैं सैलरी, जो आप जैसे कि आपकी जो भी सैलरी आप पाना चाहते हो वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। ये सभी जानकारी अच्छे से आप जब रीड आउट यहाँ पे मेंशन कर देंगे तो फाइनल आपको सेंड your message का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ से जो आप मैसेज सेंड कर देंगे तो आपका जो एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा सक्सेसफुली।
यहाँ पे आप
तो आप सभी कैंडिडेट जो है इसी तरीके से जो है इस मॉल में अप्लाई कर पाएंगे। कुछ भी अगर आपको यहाँ पर डाउट वगैरह आता है, फॉर्म फिलअप करने में कुछ भी दिक्कत आती है तो आप जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, हम आपको रिप्लाई अवश्य देंगे। साथ ही अगर आप ऐसी और भी गवर्नमेंट और प्राइवेट jobs में इंटरेस्ट रखते हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर कर दें।
सब्सक्राइब कर लें वीडियो को।
तो मिलते हैं लेटेस्ट जॉब वैकेंसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।